अब हल चल विस्तार से उसका परिबार गाड़ी में सवार होकर बेटी की डूली वाली कार के साथ जा रहे थे और वे अपनी गाड़ी में सवार होकर उनके पीछे पीछे जा रहे थे जैसे ही उनकी गाड़ी हर्याना के नजदीक पहुंची तो आगे अच्छानक अवारा पशु आ जाने की कारण गाड़ी का संतुलन विगड़ गया और गाड़ी पेड़ से जाटक रही जिस कारण उसके बेटे साहिल कटोच और उसके पिता रोशनलाल की मौके पर ही मौत हो गई जबकि उसकी माता वेद कुमारी और उसका भांजा युवराज सिंगंभी रूप से खायल हो गए जिनने रहगीरों की मदद से वुश्यारपुर में दाखिल करवाया गया जहां डॉक्टरों की और से उनके भांजे युवराज को जालंदर रेफर कर दिया गया और वहां उन संसकारी सम्मान के साथ अंतिम संसकार किया गया जब की मृतक दादा आर्मी से रिटाइड कैप्टन था वो शार्पूर से हल्चल के लिए अंकुष गोईल की रिपोर्ट एरिये दे कैप्टन रोशनलाल साहुना दा बेट जेड़ा पोत्रा सगा साहिल कटोच कैप्टन रो हुना दी पोती दी मेरेज सगी रात बारा बजे ता यासी कठे सगे मेरेज तो बाद कार लगन फेरे होए डोली गई डोली दे नाल ब्रदर जन्दा हुन्दा कैप्टन साहँ भी जेद करनला पे ति मैमी पोती दे नाल फेरा पान जाना थेस्ते दारा ने भी रोकिया पर हुनी आ पोनी नो कौन टाल सकता हुते नाल लेया मघवर चल गे नाल दादी सगी है को डोली दोलिता हुनी दूसरे दोती STUDी मेरे दी रास्ते चटता हो गएं दे काका तु पिछे कम देख अशी जाके आने जान दे हरे आने झान नाल खे पल दे नाल ट्रक नो रोच का रह अज़ी ज़ने गाइं नुब जानी है जड़ी गड़ी या उ सफैदे वेच बज़ी जदो सफैदे वेच बज़ी ता उते लोग जड़ी मुक्के दे शगे जब देखिए अजनु भी फून आया जागे देखिया क्रेंट नाल जेसी वीजे नाल हो दा खिर्की कड़ी है खिर की तोड़ के उना नुकड़े हा